डियर स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में आपने देखा फाइल मैनेजमेंट सिस्टम मैंने कैसे समझाया था, वो सारा बोर्ड पे समझाया था और अच्छे से समझे, समझ में भी आया। उसको देखने के लिए आई बटन प्रेस करें और जाके देखें, क्योंकि अगला वीडियो जो आज वाला है वो आपको तभी समझ में आएगा। एक्चुअली आज के वीडियो में जो हम लेने जा रहे हैं, आ, कल तो मैंने बोर्ड पे एक कॉन्सेप्ट समझाया था, आज के वीडियो में जो लेने जा रहे हैं वो क्या है कि demonstration how to write into the file, कैसे फाइल के अंदर लिखा जाएगा और फिर वो जो लिखा हुआ है उसको फिर पढ़ा कैसे जाएगा, और इनके बीच में जो एक फाइल बन के हुई तैयार वो कैसे सामने दिखेगी उसके बारे में बात करेंगे। तो एक रहेगा मेरा आज के टॉपिक में डेमोन्स्ट्रेशन। बोर्ड पे आपको दिख रहा होगा कि एक डेमोन्स्ट्रेशन होगा, दूसरा एक प्रोग्राम होगा जिसमें writing a character into the file in writing mode. हमने कल तीन मोड के बारे में बात करी थी, राइट, रीड और अपेंड। तो पहला हमारा होगा राइटिंग मोड में एक कैरेक्टर को लिख के आना। दूसरा प्रोग्राम ये रहेगा कि reading a character from the file, उसी फाइल में जब लिख के आए हैं तो उसमें से एक कैरेक्टर को पढ़ के दिखाएंगे। फिर उसके बाद क्या करेंगे, कई सारे कैरेक्टर, जरूरी थोड़ी एक कैरेक्टर से हमारा काम, क्योंकि स्ट्रिंग लिखी जानी चाहिए, बहुत सारे कैरेक्टर लिखे जाए, तो किस तरह से बहुत सारे कैरेक्टर लिखे जाएंगे और फिर उन सबको कैसे पढ़ा जाएगा। और उसके बाद में फिर एक और चीज बतानी है जो कि कैरेक्टर को राइटिंग मोड में लिखने के बजाय अगर अपेंड मोड में लिखा जाए तो क्या होगा। इन सब को मैं आज डेमोन्स्ट्रेशन में लेके आता हूं। ठीक है, आइए चलते हैं अपनी आईडीई पर, देव सी प्लस प्लस। ठीक है, तो सबसे पहला प्रोग्राम आपको करेक्टर ही लिख के दिखाएगा, लेकिन फाइल में कैसे लिखा जाता है इसको एक्सप्लेनेशन में देंगे। देखो, सबसे पहले एक हम करते क्या है, मेन वैसे ही बनाते हैं। हमने कल एक बात करी थी कि एक फाइल का पॉइंटर बनाया जाता है, स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा। फाइल पॉइंटर बनाया कैसे जाता है, मैंने बोर्ड पे भी लिखा था और यहां भी लिखा है। फाइल को F I L E capital में लिखा जाता है। It is it is a structure, एक स्ट्रक्चर है जो प्री डिफाइंड है, जिसका हमने एक पॉइंटर बना दिया। एफ, एफ का नाम कुछ भी लिख सकते हो अपनी मर्जी से कुछ भी, लेकिन स्टार जरूर लगाना है because it has become the pointer. हमें यहाँ पे पॉइंटर बना देना होता है। अब एफ के अंदर क्या आएगा, एफ ओपन मैंने कल अच्छे से समझाया। एफ ओपन का काम होगा फाइल की सबसे पहले सर्चिंग करना, सर्चिंग के बाद क्रिएट करना, क्रिएट के बाद ओपन करना, और ओपन के बाद क्या करना, उसका एड्रेस रिटर्न करना। तो देखो एफ ओपन रिटर्न करेगा एक एड्रेस जो एफ में आएगा। इस एफ से ही मैं आइडेंटिफाई करूंगा मुझे कहां लिख के आना और कहां से पढ़ना है। अब दूसरी बात आती है, एफ ओपन के सिंटैक्स में दो चीजें आती हैं। एक तो नेम ऑफ फाइल जो डबल कोट्स में मैंने लिखा है यहाँ B I I T dot T X T, ऐसे एक टेक्स्ट फाइल बनेगी जिसमें जाके मेरा डेटा लिखा जाएगा। दूसरा लिखा जाता है मोड ऑफ फाइल, ये जो आपके सामने दिख रहा है डब्ल्यू, डब्ल्यू मतलब मोड ऑफ फाइल जो डबल कोट्स में लिखा है। इस डबल कोट्स में लिखे हुए डब्ल्यू से इस एफ ओपन का काम होगा राइटिंग मोड में फाइल को खोलना।
फाइल खुल गई, उसका एड्रेस रिटर्न हो गया, क्योंकि मुझे वो पता भी तो होना चाहिए कहां जाके मुझे लिख के आना है। तो उसका मतलब होगा, मतलब कहां से पता लगेगा, वो पता लगेगा एड्रेस से, तो एफ उसका एड्रेस होगा। अब बात आएगी कि करेक्टर लिखना है, तो करेक्टर लिखने के लिए मैंने कल एक फंक्शन के बारे में आपसे बात की थी, put C and F put C, दो फंक्शन है। पहले मैं पुट सी बताऊंगा, फिर एफ पुट सी पे आऊंगा, ठीक है। तो पुट सी और पुट एफ पुट सी दोनों ही writing a character into the file है। अब होगा क्या, देखो यहां पे सबसे पहले इसका जो सिंटैक्स होता है, हालांकि ये कुछ रिटर्न नहीं करता, मतलब वॉइड होता है इसका रिटर्न टाइप, और इसके साथ एक करेक्टर लिखा जाता है, जैसे मैंने पी और वो भी सिंगल कोट में लिखा है, और लिखने के बाद एक लिखा जाता है एड्रेस ऑफ फाइल यानी कि फाइल पॉइंटर। इन दोनों को लिखने के बाद कंपाइलर ये समझ जाता है कि पी लिख के आना है और कहां लिख के आना है, फाइल के अंदर, और लिख के आना है किस फाइल के अंदर, एफ, एफ मतलब जिस एड्रेस को दिया गया है। ऐसे दसों फाइल खुली हो सकती हैं, उन दसों फाइल में से कोई सी में भी लिखना हो, बस उसका एड्रेस बताना होता है किस फाइल में जाके मुझे लिख के आना है, ठीक है। तो अब इसके बाद एक मैसेज छोड़ा है, जब ये लिख चुका होगा डेटा इज रिटन। हालांकि ये एक यूजलेस मैसेज है डेटा इज रिटन, क्योंकि इसके लिखने, ये तो सिर्फ एक प्रिंट एफ है जो स्क्रीन पे जाके ये बता देगा कि आपका डेटा लिख गया है, लेकिन इसके लिखने ना लिखने से पुटसी का कोई लॉजिक नहीं होता कि पुटसी लिखेगा या नहीं लिखेगा। ये तो सिर्फ एक दिल को तसल्ली देने के लिए आपको मैसेज दे दिया गया। एफ क्लोज काई के लिए, फाइल बंद करने के लिए। तो किस फाइल को बंद कर रहे हैं उसका एड्रेस यहाँ पे लिख देते हैं। तो हमने यहाँ पे एक करेक्टर लिखना सिखाया, साथ साथ ये जब प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा आउटपुट पे बात करते हैं। Data is written message screen पे आ चुका है और ये जो मैसेज है आपको बता रहा है कि मैंने डेटा लिख दिया है। हालांकि मैंने कहा दिल को तसल्ली देता है, ठीक है, डेटा लिखा गया नहीं लिखा गया ये पता कैसे करें। मैं फाइल खोलता हूं, कौन सी, एक जिस नाम की मैंने फाइल को कहा आपसे कि क्रिएट की जाती है, क्या वो फाइल क्रिएट हुई या नहीं, जरा देखते हैं। ये देखो BIIT दिख रहा है आपके सामने, और मैंने खोला bit dot text और इसमें पी लिख गया। इसका मतलब फाइल के अंदर जाके ये लिख के आता है, ठीक है। तो ये था हमारा कैसे फाइल के अंदर लिखा जाता है। अब हम बात करेंगे एक फाइल के अंदर जो लिख के आए वो तो मैंने आपको दूसरी तरह से पढ़ के दिखा दिया, लेकिन इसके बजाय अगर मैं कहूं कि प्रोग्राम से कैसे पढ़ा जाता है, तो मैंने कल आपको एक प्रोग्राम, एक फंक्शन बताया था गेट सी। बस पुट सी की जगह गेट सी लगाना है और कैरेक्टर को एक्वायर करना है और स्क्रीन पे छाप के दिखा देना है। देखो उसके लिए प्रोग्राम दिखाता हूं।
इसमें सब चीजें वैसे ही हैं, फाइल का पॉइंटर भी है और फाइल के पॉइंटर के बाद में एक कैरेक्टर और डिक्लेयर किया है। क्यों? जो आएगा वो कहीं तो रखोगे, जो जहां रखोगे बस उसी को प्रिंट करोगे। तो एक वेरिएबल लेंगे, वेरिएबल कैरेक्टर, और फाइल को जो खोल, खोला देखो ओपन किया bit dot T X T, और किसमें, रीडिंग मोड में, तो मैंने यहां आर लिखा है, ठीक है। सी एच में क्या है, get C, get character from the from the file, और किस फाइल से करना है उसका एड्रेस मुझे यहां देना होता है। इसका मतलब यह गेट सी का जो रिटर्न टाइप है वो है कैरेक्टर, इसलिए इसका रिटर्न टाइप तो कैरेक्टर लिखा होगा वहां, क्योंकि हमने यहां रिटर्न किया कैरेक्टर। और दूसरा इसके ब्रैकेट में जो एफ लिखा है it is, it is a file pointer, तो इसके अंदर जाता है पॉइंटर टू फाइल, ठीक है। तो जब वो जाएगा और वो कैरेक्टर उठा के वहां से पढ़ के और आपको दिखाएगा, तो स्क्रीन पे आप प्रिंटफ के थ्रू दिखाएंगे योर डेटा, यानी कि योर कैरेक्टर इज क्या, सी एच, परसेंटेज सी के थ्रू दिखा देंगे। फाइल को एग्जीक्यूट करो, एग्जीक्यूट किया, योर डेटा इज पी, जो पी लिख के आए थे वो आपको दिखा दिया। तो ये था जो मैंने आपको ये समझाना था, जिसको लिखा था कि डेमोन्स्ट्रेशन क्या होता है, वो डेमोन्स्ट्रेशन ये था। फाइल के अंदर कैसे लिख के आता है, फाइल के अंदर से कैसे, फाइल के अंदर कैसे लिख के आता है, फाइल के अंदर से कैसे पढ़ता है ये, और फाइल में जो लिखा हुआ है वो हम दूसरी तरह से कैसे देख सकते हैं। हालांकि प्रोग्राम के थ्रू ही देखना चाहिए, क्योंकि उसमें जो मैंने कल दो बातें की थी, कैरेक्टर स्ट्रीम और बाइट स्ट्रीम। बाइट स्ट्रीम में अगर कोई लिखे तो वो हमें पढ़ने योग्य भी नहीं होता, लेकिन कैरेक्टर स्ट्रीम का तो पढ़ने योग्य, जैसे मैंने कि आपको पी, पी दिखाया, वो पी दिखाई दिया था। अगर आपको आ, देखना ही है कोई भी चीज तो वो आप क्या करेंगे, रीडिंग मोड में फाइल को खोलेंगे और रीड करके फिर हम उसको जैसे चाहें आप ऑपरेशन में ले सकते हैं। अब अगला काम तो देखो, डेमोन्स्ट्रेशन के साथ साथ दो चीजें और हमने कर ली, writing a character into writing into file in writing mode and reading a character from the file. अब अगली बात आती है मल्टीपल कैरेक्टर। अगर एक से ज्यादा कैरेक्टर लिखने हो तो क्या करेंगे आप, कुछ नहीं, एक लूप लगाएंगे और यूजर से कैरेक्टर मांगते रहेंगे और लिखते रहेंगे। तो देखो बहुत अच्छा प्रोग्राम आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। फाइल बिल्कुल वैसे ही खुलेगी जैसे मैंने अभी आपको दिखाई राइटिंग मोड में, और फिर मैंने यहाँ डू लगा रखा है, हटा रहा हूँ थोड़ी देर के लिए, मैं आपको समझाने के लिए ये सब मैंने हटा दिया और अब प्रोग्राम बिल्कुल वैसे ही हो गया जैसे पहले था। बस पुटसी की जगह जगह एफ पुटसी लिखा है और सिंटैक्स पुटसी का और एफ पुटसी का दोनों का सेम है, दोनों का काम एक है, इसलिए मैंने यहाँ पे आपको पुटसी की जगह एफ पुटसी दिखाना था, लिखा है। हालांकि पुटसी लिखेंगे तब भी वैसे ही चलेगा। इसका मतलब अब इसमें क्या है, सी एच लिखा है पुटसी के अंदर, और जो सी एच लिखा है, सी एच एक इनपुटेड कैरेक्टर है, जो आप इनपुट करते हो ना कैरेक्टर, वो कैरेक्टर है। तो इनपुट कहां से हो रहा है, गेट सी एच ई के थ्रू। ये मैंने गेट सी एच ई आपको सिखा रखा है, एंटर द कैरेक्टर लिखेंगे और यूजर से एक कैरेक्टर मांगेंगे, सी एच में आएगा, सी एच के थ्रू हम कहां चले जाएंगे, फाइल में जाके प्रिंट कराएंगे, किसके थ्रू, एफ पुट सी के थ्रू। बस ये काम तो सिंगल कैरेक्टर लिखने का था। अब इसको मल्टीपल कैरेक्टर में हम बदलते हैं। तो देखो हमने क्या करा, यहां पे इन दो लाइनों को खोला और क्या करा, डू यू वांट मोर, अगर आप और चाहते हैं यस दबा दो, वाई प्रेस करेंगे, सी एच ओ में यस वाई आएगा और वाई को वाइल के साथ मैच करेंगे, अगर मैच कर जाता है तो वो कहां जाएगा, डू पे, और डू क्या हो जाएगा, फिर दोबारा से करेक्टर मांगेगा। मतलब again character will be input and then it will be written in the file, और फिर do you want more, it will be asked again, और यही चीज चलती रहेगी चलती रहेगी तब तक अनटिल यू प्रेस नो, यानी कि एन एक्सेप्ट वाई, मतलब एनी कैरेक्टर एक्सेप्ट वाई जब प्रेस करेंगे आप तब क्या होगा, ये आउट हो जाएगा। ठीक है, मैं इसे चला के दिखाता हूं, आपको बहुत अच्छा लगेगा। आ, मैंने ए दबाया, सॉरी मैंने इसमें आ, जो वाई प्रेस करना था वाई की जगह एंटर प्रेस कर दिया, जिससे क्या हुआ, डू यू वांट मोर में नो हो गया। ठीक है, मैं क्या करता हूं, दोबारा से इस प्रोग्राम को चलाता हूं। देखो मैंने ए प्रेस किया, do you want more yes, मैंने बी प्रेस किया, do you want more yes, मैंने सी प्रेस किया, do you want more yes, और मैंने D C D D press किया और मैंने एन या कोई और कैरेक्टर प्रेस कर दिया, या डेटा इज रिटन मैसेज आ गया, और मेरी फाइल में जाके ए बी सी डी यानी कि फोर कैरेक्टर्स लिख चुके। अब ये चारों कैरेक्टर लिखने तो आपको आ गए, अब ये चारों के चारों पढ़े कैसे जाएं उसके लिए मैं आपको दिखाता हूं। देखो अगला प्रोग्राम मेरा मल्टीपल कैरेक्टर्स को रीड करने के लिए बनाया गया है, जिसमें एक चीज और सिखाऊंगा मैं कैसे एनकाउंटर करते हैं हम एंड ऑफ फाइल को। एक्चुअली यहां तो मुझे पता था कि मेरी फाइल में कितने कैरेक्टर लिखे हुए हैं, मेरी फाइल में फोर कैरेक्टर्स लिखे हुए हैं, तो मैं एक लूप लगाऊं, चार बार चला दूं ना, मेरे को क्या पता किसी फाइल में कितने कैरेक्टर लिखे हुए हैं। उस समय पे मैं क्या करता हूं, मैं चेक करता हूं, एक कैरेक्टर रीड करूंगा, मैं एक लूप चलाऊंगा, कैरेक्टर वो अगर ठीक है तो मैं प्रिंट करूंगा और या जो ऑपरेशन उस पर लगाना है मैं लगाऊंगा, और उसके बाद क्या करूंगा, फिर मैं एक उस कैरेक्टर को चेक करूंगा whether it is end of file और not. End of file, end of file यहां पे एक फंक्शन होता है F E O F. F E O F का काम क्या होता है, एफ ई ओ एफ आपके अंदर ब्रैकेट में हमें पास करना होता है एक फाइल पॉइंटर, जिस पॉइंटर के अंदर जिस फाइल में जाके हमें चेक करना है क्या वो एंड ऑफ फाइल है या एंड ऑफ फाइल एक वैल्यू रिटर्न करता है जो ट्रू और फॉल्स यानी कि इंटीजर वैल्यू होती है। हमने आपको यह भी सिखाया है कि इंटीजर वैल्यू जीरो अगर होगी तो तो फॉल्स होगी, जीरो के अलावा नेगेटिव हो या पॉजिटिव हमेशा ट्रू होगी। तो इसका मतलब एंड ऑफ फाइल एनकाउंटर होता है तो तो माइनस वन रिटर्न करता है, इसको प्री डिफाइंड वैल्यू है, और अगर माइनस वन के अलावा वो फिर फॉल्स रिटर्न करता है। इसका मतलब ये हुआ एंड ऑफ फाइल एनकाउंटर होने पे तो ये ट्रू देगा।
तो हमें इसे उल्टा करना होता है। एक्चुअली क्या होगा कि जब ये रिटर्न करेगा एंड ऑफ फाइल, अगर एंड ऑफ फाइल है तो मुझे बाहर आना है, और एंड ऑफ फाइल नहीं है तो मुझे दोबारा से जाना है और अगले करेक्टर को पढ़ना है, और पढ़ने के बाद फिर से उसको प्रिंट करना है, और फिर उसके बाद उस करेक्टर को फिर चेक करना है whether it is end of file और नॉट। और ये चीज तब तक चलती रहेगी जब तक कि एंड ऑफ फाइल एनकाउंटर ना हो। तो देखो ये कैसे बनाया मैं दिखाता हूं आपको। स्क्रीन पे आपको प्रोग्राम इस समय पे दिख रहा होगा, उसमें फाइल पॉइंटर भी होगा, कैरेक्टर भी होगा, ये सब चीजें जो आप सीखते आए हो अब तक, जो मैंने पढ़ाया है वो सब यही है। अब बस इसमें क्या है कि डू और वाइल के अंदर एक चीज डाली गई है, C H equal to F get C. देखो एफ पुट सी, ऐसी एफ गेट सी, और एफ गेट सी से वो फाइल के अंदर का कैरेक्टर पढ़ा, सी एच में आया और सी एच को स्क्रीन पे प्रिंट कर दिया। प्रिंट करने के बाद चेक किया क्या वो एंड ऑफ फाइल है या नहीं। अब एंड ऑफ फाइल के बारे में फिर से बात करते हैं। एफ ई ओ एफ जब अगर एंड ऑफ फाइल होगा तो माइनस वन रिटर्न करेगा, यानी कि ट्रू, और नहीं तो वो रिटर्न क्या करेगा, फॉल्स, हमेशा जीरो। तो एंड ऑफ फाइल अगर नहीं है तो उसने रिटर्न किया फॉल्स, और फॉल्स को फॉल्स पे तो वाइल do while बाहर हो जाएगा। यहां मैंने एक नॉट ऑपरेटर लगाया हुआ है। नॉट ऑपरेटर का यहां पे क्या है, उस फॉल्स को, उस ट्रू को क्या करेगा, फॉल्स, और फॉल्स को ट्रू, ये उल्टा करता है। तो जब यहां पे कहा एंड ऑफ फाइल है तो इसने कहा नहीं है, तो मुझे क्या करना है, नहीं मतलब फॉल्स, फॉल्स को मुझे करना है ट्रू, तो फॉल्स को नॉट ऑपरेटर करेगा ट्रू, और ट्रू का मतलब लूप में दोबारा से चलना है, सीधी सी बात है। और फिर करेक्टर को लेना है और फिर करेक्टर को प्रिंट करना है। और सपोज करो अब की बार एंड ऑफ फाइल आ जाता है, तो इसने क्या किया, एंड ऑफ फाइल को एनकाउंटर होते ही माइनस वन, यानी कि क्या रिटर्न किया, ट्रू, और ट्रू को नॉट क्या करेगा, फॉल्स, और फॉल्स करते ही ये लूप से बाहर आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि एफ क्लोज पे पहुंचेगा, फाइल क्लोज हो जाएगी, सारे करेक्टर जो हमने रीड किए थे, जो लिखे हुए थे फाइल के अंदर, वो सारे के सारे स्क्रीन पे होंगे। दिखाते हैं आपको ए बी सी डी, चारों चीजें आपको दिख रही हैं बड़े अच्छे से, ठीक है। ये था हमारा मल्टीपल करेक्टर्स को कैसे लिखा और कैसे पढ़ा जाता है। अब एक प्रोग्राम और बताना है आज के इस वीडियो में, वो क्या है, अपेंड मोड में कैसे काम करते हैं। अभी हम एक प्रोग्राम पुराना वाला दोबारा से चला के आपको दिखाते हैं। देखो, writing a character into the file, दोबारा से ला रहा हूं मैं उसको। मैंने इसको जब एग्जीक्यूट किया, अभी पहले मैंने क्या पी लिखा था, फिर A B C D E, A B C D लिखा, तो पी हटा ए बी सी डी लिखा। राइटिंग मोड का ड्रॉबैक नहीं, बल्कि ये उसका अपना बेनिफिट है कि राइटिंग मोड में अगर फाइल को खोलते हो तो पुराने डेटा को इरेज करके तब चलाता है। मैं इसे प्रोग्राम को दोबारा से चला रहा हूं।
देखो डेटा इज रिटन, और इस समय पे मैं अगर फाइल को पढ़ के देखूं, जो मैंने अभी पी लिखा उसी को मैं पढ़ के दिखाता हूं। और देखो रीडिंग वाला प्रोग्राम जो मैंने आपको सिखाया अभी, वही प्रोग्राम मैं दोबारा से चलाया है, आउटपुट देखो पी लिखा हुआ दिखा आपको, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि ए बी सी डी हटाया, पी लिखा। अगर मैं अब ये कहूं कि मुझे पी भी रहे और उसके आगे कुछ लिखा जाए, अगर मैंने राइटिंग मोड में खोला होता तो 100% पी हटेगा और फिर कुछ और लिखेगा। अब मैं क्या करूंगा, राइटिंग की जगह यहां अपेंड मोड कर देता हूं, दिख रहा है आपको। अगर मैं अपेंड मोड करता हूं तो देखो इसी अपेंड मोड को जब हम चलाते हैं तो आउटपुट पे मैं आपको दिखाता हूं, रन किया और पी लिखा, मैंने फिर एक बार और चलाया, फिर इसने पी लिखा, ठीक है। अब मैंने कहा एक काम करो, ये पी की जगह कुछ और भी लिख के देखो, मैंने कहा ए लिखो, तो देखो मैंने फिर से चलाया और ये ए लिखा। अगर मैंने कहा अगर अपेंड मोड में लिखता चला जाता है तो इसका मतलब फाइल में अब एक करेक्टर नहीं है। अब एक करेक्टर नहीं है तो मल्टीपल करेक्टर से मल्टीपल करेक्टर पढ़ने के लिए मल्टीपल करेक्टर वाला प्रोग्राम चलाएंगे, जिसमें हमने मल्टीपल करेक्टर्स आपको पढ़ना सिखाया। तो देखो अब इसको चलाओगे तो आउटपुट पे देखोगे पी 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 ए, तीनों तीनों पी दिख रहे हैं और चौथा ए, यानी कि पुराना लिखा हुआ एज इट इज रहता है, उसके आगे कर्सर लिखना शुरू करता है। ये था हमारा अपेंड मोड, ठीक है। ये था आज के वीडियो में जो मैंने आपको सारे पॉइंट्स की बात की, उस सारे पॉइंट्स आपको बता दिए। अब मैं अगले वीडियो में लेके आऊंगा इंटीजर को कैसे फाइल के अंदर लिखा जाता है, ठीक है students. Wish you good luck.